मौज आप को डाउनलोड करें और हिस्सा लें इंडियास गौट टालेंट के वाइल्ड कार्ड एंट्री में मौज बना हिट हो जा पॉलिसिस्टिक ओवरियन डिजीज और पॉलिसिस्टिक ओवरियन सिंड्रोम सुन्ने में एक जो ऐसे लगते हैं लेकिन कई माईनों में एक दूसरे से अलग हैं ये दोनों ओवरीस से जुड़ी एक मेडिकल सिचुएशन है जो महिलाओं में हॉर्मोनल गड़ बिल्री की आज इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि PCOD और PCOS में डिफरेंस क्या-क्या है PCOD को एक बिमारी नहीं कहा जा सकता क्यूंकि इसे आप अपने लाइफस्टाइल से ठीक कर सकते हैं जबकि PCOS एक मेटबॉलिक डिसॉर्डर है PCOD बहुत जादा कॉमन है हर तीन में से एक महिला को यह situation होती है PCOS के मरीज PCOD के मुकाबले कम पाए जाते हैं जिन महिलाओं को PCOS होता है उन्हें आगे चलकर diabetes, BP और heart की बिमारी होने की संभाबना बढ़ जाती है इसके साथ साथ मुटापा और यहां तक की cancer के होने के भी chances PCOS से जुड़े रहते हैं हाला कि दोनों के जो लक्षण हैं वो काफी हद तक समान हैं लेकिन फिर भी PCOD से जूज रही महिलाओं को आसानी से ovulation हो जाता है उन्हें कंसीव करने में भी जादा समस्या नहीं आती बलकि जिनने PCOS होता है वो आसानी से कंसीव नहीं कर पाती और उन्हें जादा मुस्वि से और इस अच्छा हल्दी खाना खाएं इस वीडियो में फिलाल इतना ही ऐसी ही तमाम जानकारियों के लिए गोल्ड स्काई को सब्सक्राइब करना ना भूले